हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपने उत्तर प्रदेश rojgar sangam योजना पर अपना रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आप अपना identity card कैसे download कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलते रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इस website पर आ जाएंगे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर आने के बाद दोस्तों आपको कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने लॉगिन पेज आ जाएगा, जिसमें सबसे पहले आप अपनी यूजर आईडी फिल करेंगे, फिर पासवर्ड, फिर इस कैप्चा को यहाँ फिल करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक rojgar sangam पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देखकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। इसके बाद आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है घोषणा का, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलता है x 10 report print करें, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने आपका identity card आ जाएगा, जिसमें दोस्तों आपका नेम, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और साथ में आपका जॉब सीकर नंबर लिखा होगा। और यहाँ पर दोस्तों आपके इस रजिस्ट्रेशन की वैलिडिटी कब तक है वो डेट भी आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। तो दोस्तों आप अपने इस identity card को प्रिंट करके अपने पास जरूर रख लें। जब आप किसी वैकेंसी में अप्लाई करेंगे और जब आपका सिलेक्शन होगा तो वहां पर जब आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा तब वहां पर आपको इस identity card की जरूरत होगी। तो प्रिंट करने के लिए दोस्तों आपको ऑप्शन दिया गया है प्रिंट का, आप इस पर क्लिक करके इसे प्रिंट करके या पीडीएफ फॉर्मेट में अपने पास रख लेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी उत्तर प्रदेश sewayojan rojgar sangam पोर्टल का identity card download कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।